नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह Anand tutorials में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम दशहरे विषय पर एक छोटा सा निबंध 20 लाइन का पढ़ेंगे, ठीक है? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे और चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए हम अपना निबंध शुरू करते हैं। पहला, दशहरा हिंदुओं का प्रसिद्ध त्योहार है। दूसरा, इसे विजयादशमी भी कहते हैं। तीसरा, यह त्योहार अक्टूबर महीने में आता है। चौथा, दशहरा अश्विन शुक्ल दशमी को मनाया जाता है। पांचवा, यह त्योहार नवरात्रि के बाद आता है। छठा, इस दिन माँ दुर्गा ने महिषासुर का वध किया था। सातवां, इस दिन भगवान राम ने रावण को मारा था। आठवां, इस दिन रावण का पुतला जलाया जाता है। नौ, सभी लोग रावण दहन का आनंद लेते हैं। दस, कई जगहों पर मेलों का आयोजन भी किया जाता है। ग्यारह, इस दिन लोग अपने घरों को साफ करके सजाते हैं। बारह, इस दिन घरों में कई तरह के पकवान बनाए जाते हैं। तेरह, इस दिन लोग नए कपड़े पहनते हैं। चौदह, इस दिन शस्त्र पूजा भी की जाती है। पंद्रह, इस दिन लोग नए कार्य का आरंभ करते हैं। सोलह, यह त्योहार पूरे भारत देश में मनाया जाता है। सत्रह, इस दिन लोग भगवान राम की अच्छाइयों को याद करते हैं। अठारह, यह त्योहार बहुत खुशी और धूमधाम से मनाया जाता है। उन्नीस, यह त्योहार बुराई पर अच्छाई की विजय का प्रतीक है। बीस, यह त्योहार हमें मानवता का अमूल्य संदेश देता है। आप सभी बच्चों को दशहरा की हार्दिक शुभेच्छा।